मित्रों चैमातादी कैसे हैं आप सब ये बताने के लिए कमेंट में चैमातादी चरू लिखें मातारानी आप सभी का कल्यान करेंगी मित्रों वर्स तो हज़ारपचीस में रंग पंचमी कब है जानिये सही तीनव तारी क्या है पूजा करने का सुप महूरत कब है जानेंगे इस वीडियो में लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले आप से रिक्वेर्ट है कि आभे तक इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और जादे से जादे स्यार करेंगे मित्रों रंग पंचमी चैत्रमास के कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथी को मनाई जाती है रंग पंचमी होली के पांच दिन बात पड़ती है पंचमी तिथी होने की कारण इसे रंग पंचमी के नाम से जाना जाता है इस दिन लोग राधा किश्व को अभीर गुलाल चाहते हैं और एक दूसरे पर अभीर गुलाल उड़ाया जाता है पौराणिक मान्यता की अनुसार पंचमी तिथी को लोग गुलाल को हवा में उड़ाकर भगवान को रंग अरपित करते हैं माना जाता है कि उड़ते गुलाल से देवता प्रसन होते हैं और भगतों को असिरबात देते हैं साथ ही हवा में गुलाल और रंग फेकने से वतावरण में सकरात्मक उर्जा प्रवाहित होती है रंग पंचमी के दिन माता लच्मी की पूजा करने का विशेश महत्व है इसलिए इस दिन को स्री पंचमी भी कहा जाता है मित्रों अब रंग पंचमी पूजा करने की विधी को भी चान लेते हैं जो इस प्रकार है रंग पंचमी के दिन माता लच्मी और भगवान स्री हरी की कमल पर बैठे हुए एक तस्वीर को उत्तर दिशा में एक चौँकी पर रख दे तस्वीर के साथ ही तामबे के कलच में पानी भर कर रख दे इसके बाद घी का दीपक जलाकर भगवान को गुलाल के फोलों की माला अरपित करें खीर मिस्री और गूर चने का फोग लगाएं मित्रों अब पूजा करने का सुभ मुहुरत को भी चान लेते हैं जो इस प्रकार है मित्रों अब आपको बता दे कि वर्ष तो हज्यार पचीस में रंग पंचमी 19 मार्च दिन भुत्वर को मनाई जाएगी पंचमी तिथी सुरू होगी 18 मार्च तो हज्यार पचीस को रात्री दस बच कर दस मियट पर पंचमी तिथी खत्म होगी 20 मार्च तो हज्यार पचीस को रात्री बारा बच कर 35 मियट पर